मेरी चानल में आप सबको नमस्ते हमारी आज की जो रेसिपी है वो है प्राउन मलाई करी जो की चिंगरी मलाई करी भी हम बोलते हैं उसके लिए हम से पहले कराई में सरसुकर तेल एड करेंगे हमने प्राउन को अच्छे से वाश करके उसमें नमक और हल्दी मिला करके रख द अधिर को फ्राई का लेते हैं यह बान को जादा नहीं पकाईगी जादा पकाने से ब्राउन हाड हो जाएगा एक फ़रोमनिक पका की आप निकाल लीज़े हैं यह अधि प्राउन अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट रहे और अगर आप कमफरटेबल है तो आप प्राउन को बिन प्राउन को निकाल दिया है अब सेंग कराई में हम ग्रेवी के लिए सरसो का तेल एड़ करेंगे और उसमें चमज घी आड़ करेंगे जब तेल और घी अच्छे से गरम हो जाए तो उसमें सबसे पहले हम एक परेंगे काला जीरा और फिर हमने एक पेश्ट बना के रखा था जिसमें की एक तमाटर है देर प्याज है दो हरी मिर्च है पांस से छे लेसन है और एक इंच अधरकर टुकर है वो पेश्ट हमने पहले से त्यार की रखा था अब उस पेश्ट को हम उसकराई में डालेंगे अब उच्छे से मसाले को पकने तक हम पकाएंगे अब एक एक करके अड़ करेंगे सबसे पहले चीनी अब एक एक करके अड़ करेंगे पर नमक दोनों ही आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड करें चो इसमें एड करेंगे हल्दी कुछमीरी लाल मिर्च का पाउडर एक केविल स्पून जीरा पाउडर और एक टीस्पून धन्या पाउडर उसमीरी आप дरूर एड़ करें, इसे की ग्रेवी मेना एक बहुत अचा कलर आता है अब मसालों को अच्छे से तेल निकलने तक हम अच्छे से पकाएंगे और जो मलाइकरी है उसमें नारियल का दोद निकाला जाता है, नारियल को पीस के rus骼न की उसका दूद बनाया जाता है, वह दूद चाहां पे यूज होता है, पर हमने यहां पे डैरेक्ट नारियल और थोड़ा सा पोस्टों यए पॉपीसीट का पेस्ट बनाया है, वह हम इस इसलिए मलाइकरी बोलते हैं क्योंकि उसमें जिनारियल का दूद है वह जाता है सब कुछ अच्छे से मिलाने के बाद इसमें जो हम प्राउन को व्राइगर करेके ते वह आद कर देंगे इस ब्रेवी में प्राउन को अमेचे दो में अपाएंगे लाश्ली हम इसमें अड़ करेंगे गरम मसाला सब को अच्छे से मिलाएंगे चिंगरी मलाइक लिए बनके तयार है आप इसे जरूर ट्राइक कीजिए यह बहुत अच्छा लगता है खाने में नौर्मल राइस के साथ आप इसे खाए कोई अलग राइस को यह राइस नहीं चाहिए इसके लिए प्लेन राइस के जावता आप इसे खाए और बहुत अच्छा लगे यह खावे में अब आपको यह वीडियो पसंद आरा है तो आपको लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर जिएगा थैंक्स पर वाचिंग